हम सभी लोग अपने जीवन में सफल होना चाहते हैं, हम सभी लोग अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं। जब हम ऐसा करेंगे तब परमेश्वर हमें स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ाता हुआ चले। यदि आपने इन चार बातों को अपने जीवन में रेगुलर लाइफ में अप्लाई कर लिया।
Hindi Bible message prayer centre में आपका स्वागत है, जहाँ आपको हर दिन सुबह शाम की प्रार्थना में शामिल होने का मौका मिलेगा।
हम बाइबल में बहुत सारे लोगों के विषय में पढ़ते हैं और बड़े-बड़े महान महान लोग बाइबल में हुए, और जब हमने उनकी तरफ देखा तो लगता है, देखने को मिलता है कि उनमें से हर एक व्यक्ति अपने जीवन में सफल था। वो जो भी काम किया करते थे उस काम में वे लोग सफल थे। जिस क्षेत्र में वे लोग काम किया करते थे उस क्षेत्र में वे लोग सफल थे। हर एक व्यक्ति, अगर आप बाइबल में देखेंगे, अब्राहम के विषय में, नूह के विषय में, दाऊद के विषय में, मूसा के विषय में, यीशु मसीह के चेलों के विषय में, तो इन लोगों ने जो भी काम किया उस काम में ये लोग सफल थे। ऐसा कोई काम नहीं रहा जिस पर इन्होंने हाथ लगाया और ये फेल हो गए। हुआ कभी? मैं सोचता हूं नहीं हुआ। ये लोग सफल हुए, प्रतिष्ठित हुए, महान हुए। लेकिन जब मैं इस विषय पर सोच रहा था कि प्रभु ये लोग बहुत महान हो गए अपने जीवन में, बहुत सफल हो गए अपने जीवन में, आखिर क्या राज है? आखिर क्यों ये इतने महान हो गए? आखिर क्यों ये इतने सफल व्यक्ति बन गए? इन्होंने ऐसा क्या किया प्रभु? हम सभी लोग अपने जीवन में सफल होना चाहते हैं, हम सभी लोग अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं। इसलिए मैंने सोचा क्यों ना इन लोगों के जीवन से कुछ सीखा जाए, कुछ ऐसी चीज जो इन्होंने की है और हम अभी नहीं कर रहे हैं, या फिर जो इन्होंने किया उसे हम अपने जीवन में लागू करें, अपने जीवन में अप्लाई करें और हम भी इनकी तरह अपने जीवन में आगे बढ़ते चले जाएं। और यदि आपने उस काम को या फिर उनको देखकर, यदि उस बात को आपने और मैंने, हम सब ने अपने जीवन में अप्लाई कर लिया, क्या हम भी उनकी तरह आगे बढ़ सकते हैं या नहीं? बढ़ सकते हैं या नहीं? बढ़ सकते हैं। क्यों बढ़ सकते हैं? क्योंकि परमेश्वर सबके लिए एक समान है। ऐसा नहीं है कि मेरे लिए वो कुछ और है, तुम्हारे लिए कुछ और है। वो सब पर मेहर बरसाता है, सबको आशीष देता है। लेकिन सब पर सूर्य उदय करता है, धर्मियों पर भी अधर्मियों पर भी। वो सबके लिए एक है, उसका प्रेम सबके लिए एक जैसा है।
लेकिन क्यों वे लोग आगे बढ़ गए और बाकी लोग नहीं बढ़े? क्यों उन लोगों ने जिस काम को चुना उस काम में वो सफल हो गए, बाकी लोग नहीं हो पाए? आज लोग स्ट्रगल कर रहे हैं, उसका कारण क्या है? आज चार बातें मैं आप लोगों को इन लोगों के जीवन से सिखाऊंगा और ध्यान से आप इन चार बातों को सीखें और अपने जीवन में अप्लाई करें। मैं भी कोशिश कर रहा हूं, आप भी कोशिश करें और मिलकर आगे बढ़ें। और मेरा विश्वास है कि अब्राहम की तरह, दाऊद की तरह, पतरस की तरह, पौलुस की तरह आप भी अपने जीवन के हर एक क्षेत्र में सफल होते चले जाएंगे, आगे बढ़ते चले जाएंगे, यदि आपने इन चार बातों को अपने जीवन में रेगुलर लाइफ में अप्लाई कर लिया। ये चार कुंजियां हैं, चाबी हैं, कुंजियां हैं आगे बढ़ने की, सफल होने की। आज यदि हमें सफल होना है, डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, तो हमें कोर्सेज करने पड़ेंगे और कोचिंग लेनी पड़ेगी, बहुत सा करना पड़ेगा। लेकिन उस समय ऐसा तो नहीं था, लेकिन फिर भी वो लोग सफल थे, फिर भी वो लोग सफल थे। तो प्रभु मैंने देखा, मैंने कहा प्रभु इनके अंदर क्या था, इन्होंने क्या किया जिसके द्वारा ये सफल हो गए। तब मुझे ये चार बातें मिली और इन्हीं चार बातों को मैं आज आपको समझाना चाहता हूं। पहली बात जो मुझे इन सब के अंदर कॉमन थी, सबके अंदर बोल रहा हूं मैं, उत्पत्ति से लेकर प्रकाशित वाक्य तक, जो लोग हीरो हैं, जो लोग विश्वास के हीरो हैं, जो लोग आगे बढ़े, सफल हुए, प्रतिष्ठित हुए, बड़े-बड़े कामों को किया, उनके अंदर ये चार बातें कॉमन थी। पहली बात थी, ये परमेश्वर के पीछे चले, वॉक विद गॉड, ये परमेश्वर के साथ चले। पहली बात, ये लोग, इन्होंने जब परमेश्वर को जाना, जिस दिन इन्होंने परमेश्वर को पहचाना, उस दिन से लेकर और अपनी मृत्यु तक ये परमेश्वर के साथ में, जैसे हम हनोक के विषय में एक सेंटेंस पढ़ते हैं कि ये क्या था, परमेश्वर के संग संग चला। एक ही सेंटेंस है उसके लिए, बाकी कुछ नहीं है। ये परमेश्वर के संग संग चलता। ये सबके अंदर एक कॉमन बात थी, ये परमेश्वर के साथ में चले या फिर परमेश्वर के पीछे चले, दोनों को आप ले सकते हैं। जैसे हम अब्राहम के विषय में पढ़ते हैं, उत्पत्ति किताब उसका बारह अध्याय यदि आप निकाल लेंगे और पांच पद यदि आप पढ़ेंगे वहां पर, तो वहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है, सो अब्राहम अपनी पत्नी सारे और अपने भतीजे लूत को और जो धन उन्होंने इकट्ठा किया था और जो प्राणी उन्होंने हारान में प्राप्त किए थे, सबको लेकर कनान देश में जाने के लिए निकल चला। यहां क्या हुआ, परमेश्वर ने अब्राहम से बातचीत की, उसके विषय में हम अभी देखेंगे। और ये परमेश्वर के संग संग, या फिर कहूं परमेश्वर के पीछे निकल पड़ा।
नहीं पता जाना कहां है, वहां का रास्ता कैसा है उसे नहीं पता, लेकिन वो निकल पड़ा किसके सहारे? परमेश्वर के पीछे पीछे निकल पड़ा। हनोक के विषय में हमने देखा कि वो कैसा था, परमेश्वर के संग संग चलने वाला व्यक्ति था। नूह के विषय में लिखा है उत्पत्ति 6:9 में लिखा है कि नूह की वंशावली यह है कि नूह धर्मी पुरुष और अपने समय में सब लोगों से खरा था और नूह परमेश्वर ही के साथ साथ चलता। मूसा के विषय में जब हम लोग देखते हैं, जब मूसा से परमेश्वर ने बात की, जिस दिन परमेश्वर ने मूसा से बात की उसी दिन समझो आप कि उसने अपना सब कुछ उठाया, अपनी पत्नी, बच्चे, सब कुछ जो कुछ उसके पास था, और वो चल पड़े कहां के लिए? मिस्र देश के लिए निकल पड़े। परमेश्वर पर भरोसा रखकर इन्होंने अपना जीवन प्रभु को दे दिया और उसके पीछे चलने लग गए। यहां पर तो प्रैक्टिकल देख रहे हैं हम कि वो लोग चल रहे हैं, परमेश्वर के पीछे चल रहे हैं। जब हम पौलुस के विषय में पढ़ते हैं, यीशु मसीह के विषय में पढ़ते हैं, यहोशू के विषय में पढ़ते हैं, मूसा के विषय में पढ़ते हैं, तो इन सब के विषय अगर आप गूगल करेंगे, सर्च करेंगे, तो आपको वचन मिल जाएगा कि ये सब लोग परमेश्वर के संग संग चलने वाले लोग थे। इनके अंदर एक कॉमन बात है कि ये सारे लोग परमेश्वर के साथ चलते, परमेश्वर के पीछे चलते। जिस दिन से इन्होंने परमेश्वर का नाम सुना, जिस दिन से इन्होंने यीशु को जाना, उसी दिन से और अपनी मृत्यु तक, अंतिम क्षण तक, अंतिम सांस तक ये उसके पीछे चलते रहे। तो यदि आप अपने जीवन में सफल होना चाहते हैं, यदि आप चाहते हैं कि आपके कामों पर आशीष हो, यदि आप चाहते हैं आप बाकी लोगों से आगे बढ़ें, तो ये एक कॉमन बात आपको अपने जीवन में अप्लाई करनी होगी। परमेश्वर के पीछे पीछे चलना होगा, परमेश्वर के संग संग आपको और मुझे चलना होगा। जब हम ऐसा करेंगे तब परमेश्वर हमें स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ाता हुआ चले। तो पहली बात इनके जीवन में जो कॉमन थी वो ये थी, ये परमेश्वर के संग संग चल, उसकी आज्ञाओं के अनुसार जीवन को व्यतीत किया करते। जैसा परमेश्वर ने कहा उन्होंने वैसा वैसा किया, मीन्स परमेश्वर के साथ चला कर। दूसरी बात, इन लोगों के अंदर जो कॉमन बात है वो थी, ये परमेश्वर के वचन पर भरोसा करते थे। क्या करते थे? वचन पर भरोसा किया करते थे। सिंपल, इनकी लाइफ बहुत सिंपल थी। देखो, पहले इन्होंने क्या किया है? परमेश्वर के पीछे चलना शुरू किया या फिर साथ चलना शुरू किया, आप दोनों यूज कर सकते हैं। दूसरी बात इन्होंने क्या की, परमेश्वर ने जो कहा, जो शब्द परमेश्वर के मुंह से निकला, उस वचन पर इन्होंने क्या कर लिया? विश्वास किया, भरोसा कर लिया। हम नूह के विषय में देखते हैं, परमेश्वर ने नूह से कहा कि मैं दुनिया को नष्ट करने पर हूं, इसलिए तू जहाज बना। परिस्थितियां विपरीत हैं, बारिश की कोई संभावनाएं नहीं है, लेकिन नूह ने उस समय में भी परमेश्वर के द्वारा कहे गए किस पर? वचन पर क्या किया? विश्वास किया। आज हम लोग कहते हैं हम यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं, कहते हैं ना सभी लोग, हम यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं, हम यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं। लेकिन पता क्या है, यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं ये अच्छा है, लेकिन आप उसके किस वचन पर भरोसा करते हैं, किस बात पर आप उसकी भरोसा करते हैं, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पॉल भरोसा करता था कि प्रभु यीशु आएंगे और मुझे अपने साथ में लेकर जाएंगे, मुझे जीवन का मुकुट, अनंत जीवन मिलेगा। आप किस वचन पर, प्रभु यीशु मसीह के किस वचन पर भरोसा करते हैं? ठीक है, हम यीशु पर विश्वास करते हैं, कॉमन बात है। अगर आप किसी अनबिलीवर आदमी से भी पूछेंगे ना, वो भी बोलेगा हाँ मैं विश्वास करता हूं यीशु मसीह पे। हमारे मुसलमान भाई लोग भी यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं, उसे नबी समझकर वो विश्वास करते हैं। लेकिन मायने ये है कि आप किस प्रभु यीशु मसीह के किस वचन पर भरोसा कर रहे हैं। हम अब्राहम के विषय में देखते हैं, प्रभु ने कहा कि तू अपना सब कुछ छोड़कर मेरे पीछे हो ले, मैं तुझे आशीष दूंगा, तुझे बढ़ाऊंगा, तू आशीष का मूल होगा। और उस अब्राहम ने उस एक वचन पर क्या कर लिया? विश्वास कर लिया। और उसी वचन पर विश्वास करते करते वो कनान देश पहुंचा, वहां उसने अपना जीवन व्यतीत किया और उसी वचन के कारण वो विश्वास का पिता ठहला, ठहराया और धर्मी जन बना। केवल एक वचन पर उसने क्या कर लिया? विश्वास कर लिया, उसने भरोसा कर लिया। एक और व्यक्ति के विषय में हम लोग पढ़ते हैं, याकूब। याकूब के, याकूब के लिए भी परमेश्वर ने इसी प्रकार कहा जब वो अपने घर को छोड़कर जा रहा था। उसने कहा मैं तेरे दादा परदादा का परमेश्वर हूं, तेरे पिता का परमेश्वर हूं, और मैं तुझे आशीष दूंगा, तुझे बढ़ाऊंगा और तुझे वापस तेरे देश में लेकर आऊंगा। याकूब ने कहा प्रभु यदि तू ऐसा करेगा तो मैं अपने सारा दसवां अंश तुझे दूंगा। और यहां पर याकूब ने इस वचन पर भरोसा किया।
कि ये जो प्रभु ने कहा है ये निश्चय मेरे जीवन में पूरा होगा। फिर वो चला, निडर होकर फिर वो चला। उससे पहले बहुत डरा हुआ, घबराहट, लेकिन निडर होकर चला। वहां उसने जीवन व्यतीत किया और सही समय पे फिर वो वापस भी आया। एक वचन निकाल लेंगे, दानियल की किताब उसका 9 अध्याय और 2 पद। उसके राज्य के पहले वर्ष में मुझ दानियल ने शास्त्र के द्वारा समझ लिया कि यरूशलेम की उजड़ी हुई दशा यहोवा के वचन के अनुसार जो यिर्मयाह नबी के पास पहुंचा था, कुछ वर्षों के बीतने पर अर्थात 70 वर्ष के बाद पूरी हो जाए। दानियल एक परमेश्वर के दास के द्वारा, नहेम्याह के द्वारा कहे गए वचन पर भरोसा कर रहा है। जब उसने शास्त्र को पढ़ा, जब उसने बाइबल को पढ़ा, तो उसने वहां पर एक वचन को पढ़ा और उस वचन पर उसने भरोसा किया कि अच्छा, इसलिए इजरायलियों पर विपत्ति पड़ रही है, इस वचन के अनुसार हो रहा है काम, इसलिए उसने उस वचन पर भरोसा किया और उसने क्या किया, फिर पश्चाताप करना शुरू किया, प्रार्थना करना शुरू किया उस वचन के अनुसार। हम नहेम्याह के जीवन में भी देखते हैं कि नहेम्याह ने भी परमेश्वर के वचन पर भरोसा किया। पतरस के जीवन में देखते हैं जब प्रभु यीशु मसीह ने कहा अपना सबको छोड़कर मेरे पीछे हो ले, उसने उस वचन पर क्या कर लिया, भरोसा कर लिया। पौलुस के जीवन में देखते हैं जिस घड़ी परमेश्वर ने उससे बात की उसी समय उसने उस वचन पर क्या कर लिया, भरोसा कर लिया। आप कितने ही बाइबल के लोगों को ले लीजिए, यहोशू से परमेश्वर ने कहा, कितने ही लोगों से ले लीजिए, उन्होंने परमेश्वर के वचन पर क्या किया, विश्वास किया, भरोसा किया। क्या भरोसा किया? कि जो कुछ परमेश्वर कह रहा है, जो कुछ परमेश्वर ने बोला है, वो मेरे जीवन में या फिर परमेश्वर उसे निश्चय पूरा करे। तो ये दूसरी उनके जीवन में कॉमन बात। आज यदि आप भी इन लोगों की तरह अपने जीवन के किसी भी क्षेत्र में आगे बढ़ना चाहते हैं तो आपको भी इस बात को समझना है कि मुझे एक वचन पर भरोसा करना होगा। जब हम मकान बनाते हैं ना, तो मकान बनाते समय सबसे पहले क्या करता है? नींव। क्या करेगा? सबसे पहले क्या होता है? नींव। नींव रखी जाती है। छत तो नहीं डालते पहले, पहले क्या होती है? नींव रखी जाती है। आपको अपने मसीह जीवन में एक नींव रखनी है। हालांकि हमारा नींव का पत्थर यीशु मसीह है, लेकिन एक नींव उसके वचन पर आपको अपनी नींव को रखना है, जिस वचन पर आप जीवन भर खड़े रहेंगे। एक वचन बाइबल से आप कोई भी एक वचन, जिस वचन से प्रभु आपसे बात करता है, उस वचन को आपने लेना है और लाइफ टाइम के लिए उसी वचन को अपनी नींव बनाकर आपको चलना है, उस वचन को अपना आधार बनाकर आपको अपने जीवन को यापन करना है। एक वचन की मैं बात कर रहा हूं, बाइबल पढ़ रहे हैं, अच्छी बात है, परमेश्वर हमसे बात कर रहा है, वो अच्छी बात है। आपने किसी और वचन को भी अपने अंदर लिया, बहुत अच्छी बात है, लेकिन एक वचन को आप अपने जीवन का आधार बना लें। महात्मा गांधी के विषय में हम लोग जानते हैं, उन्होंने एक वचन को अपना आधार बना लिया। कोई एक गाल पे थप्पड़ मारे तो दूसरा क्या करना, अहिंसा। बाइबल से पढ़ा उन्होंने, बाइबल से सीखा और उस एक वचन को उन्होंने अपना आधार बना लिया। यीशु मसीह के जीवन का आधार, अ, कौन सा वचन था? प्रेम, अपने परमेश्वर से और अपने पड़ोसी से अपने समान। ये यीशु मसीह का आधार है, पता है आपको? ये यीशु मसीह की मिनिस्ट्री का आधार है, ये यीशु मसीह के सेवकाई का आधार है। इसी वचन के आधार पर उन्होंने पूरी सेवकाई की, इसी वचन के आधार पर वो इस धरती पर आए और आज फिर से भी आएंगे इसी वचन के आधार। प्रेम, आप एक वचन को लें और उस वचन को अपने जीवन का क्या बना दे? आधार बना दे। उस वचन पर अपनी बिल्डिंग को खड़ा करें, वचन पर विश्वास। बिल्डिंग की बात आई इसलिए मेरे दिमाग में एक गवाही आई है। बीते दिनों हम लोग, आप सभी लोग जानते हैं कि हम प्रेयर टावर के लिए जमीन लेने के लिए प्लान कर रहे थे और काफी समय से हम लोग प्लान कर रहे थे, लेकिन हमें वो सुटेबल प्लेस नहीं मिल रहा था कि जहां पर हम भी खुश हों, हमें सेटिस्फैक्शन हो, हाँ ये बिल्कुल सबसे बेस्ट जगह है, नहीं मिल रही थी। लेकिन एक जगह हम लोग गए और वहां पर हम सबको लगा कि यार ये बिल्कुल बेस्ट लग रही है, ये बिल्कुल अच्छा है, बहुत अच्छा है, यहाँ पे सब कुछ हमारे मतलब के लायक है, हमारी मिनिस्ट्री के लायक ये सबसे बेस्ट जगह है हमारे हिसाब से उस समय। फिर हम वहां से घर आ गए, बातचीत करके, सब कुछ बातचीत करके हम लोग घर आ गए। घर आने के बाद क्योंकि हम प्रभु पर विश्वास करने वाले लोग हैं तो हम बिना प्रभु के आज्ञा के डिसीजन नहीं ले सकते। फिर हमने प्रार्थना करना शुरू किया। एक महीना बीत गया, दो महीना बीत गया और पिछले, अ, महीने प्रभु ने मुझसे बातचीत की और उस दिन प्रभु ने कहा कि जा और अधिकार कर ले, जा और उस भूमि पर अधिकार कर ले। और जब प्रभु ने इस वचन को मुझे दिया तो मैंने इस कार्य के लिए, जो कार्य हम अब करेंगे, बिल्डिंग बनाएंगे, जमीन लेंगे, प्रेयर टावर बनाएंगे, उस सेविकाई का मैंने उसे आधार बना लिया। समझ रहे हैं आप मेरी बात को कि ये वचन है जिसके द्वारा प्रभु ने मुझसे कहा कि जा अब वहां पर काम कर।
उसे मैंने आधार बना दिया। अब अगर कोई दिक्कत होती है तो मैं प्रभु के पास जाऊंगा, प्रभु आपने तो कहा था ना ये कि जा, तेरी आज्ञा के अनुसार मैं आया हूं। तो आपको क्या करना है, अपने जीवन का आधार बनाना है एक वचन, केवल एक वचन को अपने जीवन का क्या करना है, आधार बनाना। मैंने अपने जीवन का आधार इसी वचन को बनाया, इन दो वचनों को बनाया है। एक अपने परमेश्वर से और अपने पड़ोसी से अपने समान प्रेम रखो, बस। बाइबल में हजारों आज्ञाएं हैं, वो सब इसमें पूरी हो जाती। इसको मैंने अपने जीवन का आधार बनाया है। एक जो परमेश्वर ने अभी अब्राहम से कहा, मैं तुझे आशीष दूंगा, तुझे बढ़ाऊंगा, तो आशीष का मूल होगा। ये दो वचन मैंने अपने जीवन के लिए और अपनी सेवकाई के लिए आधार बनाए हैं कि प्रभु ये जो बिल्डिंग खड़ी हो रही है, ये इन वचनों के आधार पर, ये नींव है। यीशु मसीह तो है ही, लेकिन उसका वचन को हमने नींव बनाना है। आपको अपने जीवन के लिए एक वचन लेना है और उस वचन को आपको अपनी नींव बनाना है कि प्रभु इस नींव पर मैं अपने घर को बनाऊंगा, अपने जीवन को बनाऊंगा। और जिस किसी ने अपना घर उस चट्टान पर बनाया है, वचन चट्टान है, प्रभु यीशु मसीह चट्टान है, उस पर बनाया है, उसका घर कभी नहीं टूटेगा। चाहे तूफान आए, बाढ़ें आए, कुछ भी हो जाए, कोरोना आ जाए, कुछ भी हो जाए, लेकिन उसका घर नहीं टूटेगा, क्योंकि उसका घर कहां बना है? चट्टान पर, वचन पर बना हुआ है। उसकी जो नींव है वो प्रभु का वचन है, इसलिए वो टूटेगा नहीं। तीसरी बात इन लोगों के अंदर जो कॉमन है हर एक व्यक्ति, वो है प्रार्थना। समझ रहे हैं आप मेरी बात? प्रार्थना। जब जल प्रलय हुआ, जल प्रलय के बाद जब नूह धरती पर आया, जानते सबसे पहले उसने क्या काम किया? वेदी बनाई। ठीक है, क्या किया? मीन्स उसने परमेश्वर से प्रार्थना को किया। उस समय वेदी बनाना या फिर सेक्रीफाइस चढ़ाना, वो सब प्रार्थना में ही आता है। तो उसने सबसे पहले प्रार्थना किया। जब हम अब्राहम के विषय में पढ़ते हैं, जब अब्राहम कनान देश में पहुंचा, पहले ही दिन जब वो कनान देश में एंटर हुआ, उसने सबसे पहले वहां वेदी बनाई। मीन्स उसने प्रार्थना का स्थान बनाया, मीन्स उसने प्रार्थना करना शुरू किया। दानियल दिन में कितनी बार प्रार्थना करता था? तीन बार।
यहोशू प्रार्थना किया करता था। जब मूसा परमेश्वर के साथ में बातें किया करता था, एक गेट पे खड़ा रहता था। जब मूसा पहाड़ पर था, दस आज्ञाओं को लेने के लिए जब गया था, तब भी ये वहां था। ये भी एक प्रेयर वॉरियर था, प्रार्थना करने वाला व्यक्ति था। नए नियम में तो क्या ही बोलना, तो सारे प्रार्थना वाले लोग थे। यीशु मसीह सबसे अधिक प्रार्थना करने वाले, पतरस, पौलुस, यूहन्ना, जितने भी प्रेरित हुए, ये सब क्या थे? प्रार्थना करने। तो इनके अंदर ये बात एक कॉमन है कि ये क्या किया करते हैं? प्रार्थना किया करते हैं। बीते दिनों में एक चर्च के विषय में पढ़ रहा था और उस चर्च के विषय में सर से बात कर रहा था कि उन नौ लोगों ने प्रार्थना करने के लिए और वचन पर अध्ययन करने के लिए, वो यीशु मसीह के पीछे चलने वाले लोग थे, नौ लोगों के विषय में लिखा है, नौ चेले, और उन्होंने एकांत जगह ढूंढनी शुरू करी और वो एक बहुत ऊंचे पहाड़ पर गए, लगभग आठ सौ मीटर बता रहे थे, इतने ऊंचे पहाड़ पर वो गए, पत्थर का वो पहाड़ था, उस पे आज भी चढ़ना इम्पॉसिबल है, उस पे चढ़ना आज भी बहुत कठिन है, बहुत ही कम लोग उस पहाड़ पर चढ़ पाते हैं, कोई सीढ़ी नहीं है, कोई रास्ता नहीं है, पत्थर का वो पहाड़ है। अब वो नौ लोग उस पहाड़ पर चढ़े, वहां एक जगह उन्हें मिली और वहां उस जगह पर उन्होंने दिन रात प्रार्थना किया और दिन रात परमेश्वर के वचन पर मनन किया। यीशु मसीह के चेलों की ये आदत थी, ये हैबिट थी कि उन्हें क्या करना है, प्रार्थना करना ही करना है, वचन पर मनन करना है और प्रार्थना। जो तीसरी बात इन लोगों के अंदर कॉमन थी वो था प्रार्थना। यदि आप भी अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं तो आपको प्रार्थना करना बहुत ही जरूरी है। आपको बैठना पड़ेगा और प्रार्थना करना पड़ेगा। मेरा विश्वास है कि आप सब लोग करते हैं। चौथी बात जो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है इन लोगों के अंदर देखने को मिली, वो है विश्वास योग्यता। ये सारे के सारे लोग परमेश्वर के लिए फेथफुल थे, विश्वास योग्य थे। परमेश्वर ने जो इनसे कहा इन्होंने बिना किसी संदेह के उस काम को कर लिया। ये बिल्कुल फुल्ली फेथफुल थे परमेश्वर के लिए, अपना सब कुछ देने के लिए तैयार थे, सब कुछ करने के लिए तैयार थे। नूह से परमेश्वर ने कहा कि तू ऐसा ऐसा जहाज बना, ये ये कर, और उसने जैसा जैसा परमेश्वर ने कहा उसने वैसा वैसा परमेश्वर के वचन के प्रति फेथफुल। लिखा वो धर्मी था सब मनुष्यों में से, मीन्स विश्वास योग्य था।
हर एक व्यक्ति के विषय आप पढ़ सकते हैं। अब्राहम फेथफुल था, उसने अपने बेटे को तक बलि चढ़ाने के लिए तैयार हो गया। यीशु मसीह फेथफुल थे परमेश्वर के लिए, अपने आप को बलिदान करने के लिए तैयार हो गए। यीशु मसीह के चेले विश्वास योग्य थे सारे के सारे। आज यदि आप अपने जीवन में सफल होना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, तो आपको विश्वास योग्य होना बहुत ही आवश्यक है। अपने परमेश्वर के प्रति आपको विश्वास योग्य होना है। बीते दिनों में राजीव सर से बात कर रहा था और उन्होंने मुझे एक अपने जीवन की एक गवाही मुझे शेयर की। उन्होंने बताया उनके पास जॉब नहीं है, वो काफी लंबे समय से बेरोजगार हैं, लेकिन उन्हें एक मौका मिला कहीं पर जॉब का, उन्हें एक अपॉर्चुनिटी मिली, अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली। और जब बातचीत हुई तो जो बॉस था उसने कहा कि हम लोग सत्संग जाते हैं, आपको हमारे साथ में सत्संग आना है। तो सर ने कहा, सर मैं सत्संग नहीं आ सकता, मैं क्रिश्चियन हूँ, इसलिए मैं सत्संग नहीं आ सकता। तो उन्होंने बहुत सारे फायदे भी गिनाए कि ये ये तुम्हारे फायदे हो जाएंगे, ऐसे तुम्हें मिल जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। लेकिन फाइनल इनका डिसीजन रहा कि नहीं, मैं नहीं आ सकता, मैं जॉब को छोड़ दिया सर, उस जॉब के लिए मैंने मना कर दिया कि मुझे नहीं चाहिए, क्योंकि मैं प्रभु को नहीं छोड़ सकता। क्योंकि हम प्रभु के लिए क्या है, विश्वास योग्य है। हमें फेथफुल रहना है प्रभु के लिए, अपने जीवन के हर एक क्षेत्र में, हर जगह पर परमेश्वर के लिए विश्वास योग्य। हम यूसुफ के विषय में पढ़ते हैं, यूसुफ को पाप करने का मौका मिला, लेकिन उसने परमेश्वर के प्रति क्या रहा, विश्वास योग्य। नहीं, मैं उसके वचन के खिलाफ में कार्य, उसे पकड़ के जेल में डाल दिया, वो विश्वास योग्य रहा। आज आपको मुझे अपने जीवन में परमेश्वर के वचन के प्रति विश्वास योग्य रहना है। जो भरोसा प्रभु ने आप पर मुझ पर किया है, उस भरोसे पर हमने खरा उतरना है। चार लेसन मैं आपको देना चाहता हूं कि इन चार लेसन्स को आप अपने जीवन में लागू करें। पहली बात कि आपने जिस दिन से प्रभु पर विश्वास किया और एंड अंतिम सांस तक आपको प्रभु के पीछे चलना है, उसके आज्ञाओं पर चलना है। दूसरी बात, आपको परमेश्वर के एक वचन को अपने जीवन का आधार बनाना है और उस वचन के अनुसार आपको अपना जीवन बिताना है। तीसरी बात, आपका डेली लाइफ प्रार्थना करने वाला होना चाहिए। चाहे आप कितना भी समय कर रहे हैं, लेकिन डेली रूटीन में प्रार्थना होनी चाहिए। चौथी बात, आपको परमेश्वर के प्रति विश्वास योग्य होना ही होना है। और यदि आपने इन चार बातों को अपने जीवन में अप्लाई कर लिया तो बाइबल के अनुसार मेरा विश्वास है कि परमेश्वर आपको भी इसी प्रकार प्रतिष्ठित करेगा जैसे परमेश्वर ने इन लोगों को किया। इसी प्रकार परमेश्वर आपको महान करेगा, सफल करेगा, जिस प्रकार से परमेश्वर ने इन लोगों को किया।